क्लो 3D में अभी तक हमने काफी डिजाइनिंग की है, पर ये सॉफ्ट्वेयर केवल पैशन डिजाइनर के लिए नहीं, बलकि कई 3D डिजाइनर के लिए यूसफुल है, आप यहां अपने प्रड़क्ट को प्रोफेशनली डिस्प्ले भी कर सकते हैं, जरूरत के अनुसार क्ल अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो मैं हूँ मुसकान, और हम इस चैनल पर 3D डिजाइन सॉफ्ट्वेयर और फैशन से रिलेटिड कई चीजों के बारे में बात करते हैं, इसके थुरू आप काफी अमेजिंग चीजे बना सकते हैं, आज हम क्लो कंपैटि चेंज नहीं कर सकते, इसलिए आज हम क्लो 3D की मिनिमम और रिकमेंडेड रिक्वार्मेंट्स के बारे में आपको बताएंगे, यहां पर काफी डिटेल में बताया गया है कि आपके PC में मिनिमम क्या फीचर्स अविलेबल होने चाहिए, इस साइट के लिंक को मैंने अपने में मैंशन कर दिया है, तो आप चाहे तो वहां से भी इस पेज पर जा सकते हैं, यहां Windows और Mac दौनों के अकॉर्डिंग कैटेगरीज डिवाइड की गई हैं और इसमें सारे information दी हुई है, तो अगर आप नया computer या PC खरीदना चाहते हैं, तो आप इन informations को ध्यान में रखते ह हुए उसे परचेस कर सकते हैं, पर अगर आपके पास आपका Mac या Windows और विंडोज है, तो आप उसमें कैसे चेक कर सकते हैं, कि वो क्लो 3D के कमपार्टिबल है या नहीं, तो अब हम वो सिखेंगे, operating system, OS, processor, memory से related details के लिए आप अपने menu को active करें और search bar में लिखें about your PC, इसके पात आपको सारे details मिल जाएंगी, आप यहां से चेक कर सकते हैं कि क्या जो PC आपके पास है, वो इस software के compatible है, Mac के लिए भी similar steps हैं, तो आप अपने Apple के menu में जाकर about open करके, यहां आपको similar details मिल जाएंगी, जहां से आप चेक कर सकते हैं, ग्राफिक कार्ट की information चेक करने के लिए फिर menu open करें और वहां निवीडिया लिखें और इसकी app setting चेक करें, पर अगर आपने कोई अपना personal graphic card purchase किया है, तो आप उसकी configurations को इससे match कर सकते हैं, लास्ट में है storage type, इसके लिए menu में defragment and optimize drive type करें, यहां media types में hard disk drive लिखा है, मतलब यह HDD है, और इसका size this PC में available है, इन सभी information के जरीए आपको पता चल जाएगा कि Clo3D आपके PC के लिए compatible है या नहीं, आज की class आपको पसंद आई हो तो इसे like करें ताकि future में हम और भी informative videos बना पाएं, आप इस channel पर नए है तो इसे subscribe करें और bell icon press करें ताकि आप कोई भी tip, trick और tutorial को future में miss ना करें, तब तक के लिए keep creating, bye!